नमस्कार दोस्तों, मैं स्वितिका शर्मा आप सबका स्वागत करती हूँ आज के वीडियो में। आज इस वीडियो में हम निकोला टेसला कोर्ट 3, 6, 9 के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। निकोला टेसला इस धर्ती पर जन्म होने वाले शीर्ष के प्रतिभाशाली व्यक्तियों में से एक ऐसा नाम जिनके साथ ना जाने कितने अज्यात रहस्य से जुड़े हैं। जिन्हें सुलजाने में आज भी विज्ञान पूरी तरह से उलज़ा हुआ है। और ऐसा ही एक रहस्य है तीन, छे और नौ नमबर जिसे टेसला कोर्ट भी कहा जाता है। जिसके बारे में पिछले 20 सालों में रिसर्च से जो नतीजे सामने आए हैं वो बहुत चौकाने वाला है। जैसे सफल आविसकारों के जन्मदाता 300 से भी ज्यादा पेटेंट और अनलिमिटेड फ्री वायरलेस एलेक्ट्रिसिटी जैसे अनलिमिटेड मिस्ट्रियस प्रयोग करने वाले रहस्यमय आविशकारक निकोला। आखिर ये 3, 6 और 9 नंबर के अपने इस थेयरी से दुनिया को क्या समझाना चाहते थे। आखिर 3, 6 और 9 नंबर को लेके उन्हें इतना बड़ा दावा क्यों किया। अगर आप इन नंबरों के रहस्य को सुलझा पाएं तो समझो आपने ये ब्रम्हांड की चाबी को खोज लिया है। ऐसा क्या खास था इन नंबरों में जो 8 भाशाओं के ज्यान रखने वाला एक जीनियस साइंटिस्ट इन नंबरों को धार्मिक रूप से अपने जीवन की हर चीज में किसी ना किसी तरह से शामिल कर लेता था। कुछ आदतें उनके दैनिक जीवन का हिसा थी और जिसके कारण लोग उन्हें पागल और संकी भी कहते थे। चलिए खोजते हैं तीन, छे और नौ से जुड़े ब्रमांड के उस गहरे रहस्य को जिसकी तरफ निकोला ने इशारा किया था। बस गनित को खोजा है। जी हाँ, गनित वो भाशा है जिसका इस्तिमल स्रिष्टी के निर्मान में हर चीज में किया गया है। और सीक्रेट पैटर्न इस ब्रमांड की हर चीज में मौजूद वो दिलचस्प। पैटर्न है जिसको ब्लू प्रिंट आफ गौड भी कहा जाता है। यह है एक सेल, इस धर्ती पर मौजूद हर जीव, हर प्राणी के जन्म की शुरुआत। यह एक सेल से होती है। और यह सेल डबल होकर दो सेल में कनवर्ट होता है, दो सेल चार में, चार सेल आठ में, और आठ से सोला सेल में, और सोला सेल 32 में। और यह प्रक्रिया ऐस हम Digital Root Method का इस्तिमाल करेंगे और ऐसा करने पर ये सीक्वेंस सामने आता है 1, 2, 4, 8, 7, 5 अनंत तक यही सीक्वेंस मिलती रहती है और इस प्रक्रिया को अगर उल्टा किया जाए मतलब एक का आधा, फिर आधा फिर हाफ और फिर Digital Root Method से एंग डिजिट में बदलने पर जो सीक्वेंस मिलता है वो भी सेम है 1, 2, 4, 8, 7, 5 लेकिन आश्चर्य स्रिष्टी के इतने बड़े प्रॉसेस में 3, 6 और 9 गायब है रिसर्च से ये बात सामने आती है कि इस पैटर्न में आने वाले 1, 2, 4, 8, 7 और 5 नमबर एक दूसरे से इंटरप्रीट करके 3rd dimension वाली दुनिया की रचना करते हैं और सब नमबरों के बीच में दौड़ती ये रोशनी दिखाती है कि उर्जा कभी भी खत्म नहीं होती बलकि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में केवल कनवर्ट होती रहती है जैसे श्री कृष्ण ने हजारों साल पहले गीता में भी कहा था कि आत्मा कभी नहीं मरती तो वो कहा है? ये पैटर्न में 3, 6 और 9 इसलिए नहीं है क्योंकि 3, 6 और 9 तीसरे dimension से भी higher dimension वाले दुनिया का प्रतिनिधित्व करते हैं और जब हम 3, 6 और 9 की doubling करते हैं तो परिणाम और भी आश्चर्य कर देते हैं 3, 6 और 9 नमबर को double या half करते रहने से result 3, 6, 3, 6, 3, 6 ही मिलती है लेकिन नमबर 9 यहां भी गायब है 9 को double या half करते रहने से मिलने वाले नतीजे और भी चौका देते हैं क्यों कि अंतिम परिणाम हर बार 9 ही मिलता है हम सभी जानते हैं कि एक सर्कल 360 डिगरी का होता है और जब सर्कल को bisect यानि विभाजित करना शुरू करते हैं तो एंगल का अंतिम परिणाम अनंत तक bisect करने पर भी हर बार 9 ही आता है धर्ती, चंद्रमा और सूरज का डायमेटर का भी डिजिटल रूट 9 है लाइट की स्पीड डिजिटल रूट 9 एक दिन में 86,400 सेकंड 1440 मिनट और डिजिटल रूट 9 आप कितने भी दिन हफते या साल ले लो आप सबके मिनट और सेकंड निकालेंगे तो उसका डिजिटल रूट 9 ही मिलेगा 9 के टेबल में डिजिटल रूट 9 ही मिलेगा यानि के 9 नमबर ब्रह्मान की प्राइम सोर्स है इस इमेज में भी 9 सबसे टॉप में एक राजा की तरह बिराजमान है तीन और छे नमबर को कंट्रोल करता है और तीन और छे नमबर बाकी सभी नमबरों को कंट्रोल करते हैं जैसे नमबर 3, नमबर 1, 2 और 4 को कंट्रोल करता है और नमबर 6, 5, 7 और 8 को कंट्रोल करता है यानि की सभी नमबर 9 की निगरानी में इस ब्रह्मांड को बनाते हैं ये पैटर्ण बताता है कि नमबर नौन नेचर में एक एकसिस की तरह काम करता है यानि के हर जगह ये एक मुख्य भूमी का निभता है नमबर नौ ही इस ब्रह्मांड में मौजुद उर्जा इस ब्रह्मांड में मौजुद हर चीज इसी के कारण से अस्तित्व में है इस ब्रह्मांड की सभी शक्तियाओं जोडी में काम करती हुई दिखती है जैसे इस पृत्वी की मैगनेटिक पावर नौर्थ और साउथ दो पोल ही होते हैं इस संसार में दो तरह की शक्तियाँ है अच्छी और बुरी लेकिन वास्तव में ये एक भ्रह्म है क्योंकि कोई भी शक्ति दो जोडी में काम नहीं करती सभी कुछ तीन जोडी में होता है जैसे मैगनेट में कहने के लिए दो पोल होते हैं जो तीन और छे को रिप्रेजेंट करते हैं लेकिन मैगनेट केवल इन दो पोल के कारण से काम नहीं करता बलकि इसमें एक तीसरी शक्ति का भी रोल होता है जी हां मैगनेट का एक्सिस नमबर नाइन को दर्शाता है जो चुमबक के दो एक्सिस तीन और छे को शक्ति देता है तभी ये दोनों पोल काम करते हैं अच्छी और बुरी के प्रत्यक मियान में भी दो शक्तियाओं नहीं होती बलकि इन दोनों शक्तियों के बीच में बनने वाला ये S 9 को रिप्रेजेंट करता है त्री वो नंबर है जिसका इस्तमाल इस ब्रह्मांड में ज्यादा है और चीजों को बनाने में नजर आता है जैसे परमाणू में तीन पार्टिकल्स होते हैं प्रोटॉन, नूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन और इन ही तीन कड़ों से फिर मिलेंगे अगला वीडियो में आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करके मुझे सपोर्ट दीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद